नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar सरकार के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर आई है बालू खनन। जी हाँ, ये पीला सोना जो है bihar सरकार का खजाना भर रही है। दरअसल पिछले वर्ष से लेकर अब तक bihar सरकार को बालू खनन में जो है कई हजार करोड़ रुपए के फायदे हुए हैं। bihar सरकार ने वित्तीय वर्ष 22-23 के दौरान बालू खनन से अब तक सर्वाधिक तेरह सौ चौरासी दशमलव चार छह करोड़ रुपए का राजस्व अर्जित किया है। अब इससे पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में लगभग चौरानवे प्रतिशत अधिक है। अपर सचिव खान आयुक्त bihar हरजोत कौर बमरा ने बृहस्पतिवार को बताया कि बालू खनन 2021-22 में राजस्व संग्रहण में सात सौ पैंतालीस दशमलव चार चार करोड़ रुपए रहा था। उन्होंने कहा है कि 2021-22 की तुलना में बीते वर्ष में बालू खनन के राजस्व संग्रह में तिरानवे दशमलव आठ चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है। बमरा ने कहा है कि खदानों और खनिजों में कुल राजस्व संग्रह 2017-18 में एक हजार बिरासी दशमलव सात दो करोड़ रुपए में बढ़कर 2022-23 में लगभग तीन हजार करोड़ रुपए हो गए हैं। उन्होंने कहा है कि बालू खनन से राजस्व संग्रह दो हजार अठारह उन्नीस में आठ सौ छत्तीस दशमलव पाँच सात करोड़ रुपए से बढ़कर पिछले वित्तीय वर्ष में एक हजार तीन सौ चौरासी दशमलव चार छह करोड़ रुपए रह गए हैं। वहीं बमरा ने बताया है कि ईंट भट्ट मालिकों से 2022-23 में सतहत्तर दशमलव नौ तीन करोड़ रुपए का राजस्व एकत्रित किया गया है, जबकि 2021-22 में ये इकहत्तर करोड़ रुपए था। राज्य सरकार के खान और भूविज्ञान विभाग ने अवैध खनन को लेकर भारी जुर्माना लगाया है और इससे 2022 और 23 में दो सौ निन्यानवे करोड़ रुपए एकमात्र एकत्र किए, जबकि 2021-22 में इसके जरिए एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए जुटाए गए थे। अधिकारी ने कहा है कि विभाग ने राज्य में अवैध बालू खनन, दोहन और खनिजों के परिवहन पर अंकुश लगाने के लिए अपना खुद का समर्पित पुलिस बल बनाने का फैसला किया है, जिसे खनन पुलिस कहा जाता है। उन्होंने कहा है कि हम अपने स्वयं के सहायक उप निरीक्षक और कांस्टेबल की आवश्यकता है जो खनन पुलिस का हिस्सा होंगे। इसके अलावा अन्य वरिष्ठ अधिकारी उनका नेतृत्व करेंगे। ये बल पूरी तरह से सशस्त्र होगा। अधिकारी ने कहा है कि इस संबंध में एक प्रस्ताव पहले ही अनुमोदन के लिए सक्षम पदाधिकारी को भेजा जा चुका है। तो bihar सरकार को बालू खनन में इस साल काफी ज्यादा फायदा हुआ है, जहां पिछले साल के मुकाबले इस साल बालू खनन में जो पैसे की अगर वृद्धि बताई जाए तो इससे bihar सरकार के खजाने में भारी भरकम जो रकम है वो बालू खनन के द्वारा आई है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। अनेक अपडेट्स के लिए देखते रहे News4Nation.